नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel learning is earning by Prabhash पे। तो दोस्तों प्योर रिसर्च बेस्ड और फैक्ट एंड फिगर के साथ आपको स्टॉक प्रोवाइड किया जाता है, लेकिन आपको ये याद रखना है कि इसके बाद आपको अपनी लर्निंग करनी है, अपना रिसर्च करना है। अगर ये दोनों चीज़ें आप नहीं कर रहे हैं तो अपना प्लीज़ आपका बहुत ही देखिएगा जो इंपॉर्टेंट वैल्यूएबल टाइम है उसको ना वेस्ट करें और आप इस वीडियो को ना देखें, क्योंकि अगर आप लर्निंग करोगे तभी आप STOCK MARKET से पैसा बना सकते हो। जितनी जल्दी ये जान जाओगे आप उतना ही ज़्यादा अच्छा है, क्योंकि आपको पता है कि 10 में से 9 बार अगर हम सही हो भी जाते हैं तो जब एक बार हम सही नहीं होंगे अपने रिसर्च स्टॉक पे तो आप ये कहोगे कि आपने तो कहा था। तो रिसर्च करना बहुत इंपॉर्टेंट है। जब आपको फैक्ट एंड फिगर बताए जा रहे हैं, ट्रांसपेरेंसी बताई जा रही है कि स्टॉक क्यों चल सकता है, तो एटलीस्ट एक बार आप अपना डिसीजन खुद लीजिए, आप किसी पे डिपेंडेंट ना रहिए। तो अगर आप देखेंगे तो स्टॉक में अच्छी बाइंग है, डिलीवरेबल क्वांटिटी 58% देखने को मिल रही है, काफी अच्छी पर्टिकुलर देखिएगा यहाँ पे आपको डिलीवरी देखने को मिल रही है, तो ये one of the good signal होता है, अच्छा इंडिकेशन होता है। अब मैं बात करूंगा सबसे इंपॉर्टेंट, सबसे इंपॉर्टेंट चीज यहाँ पे ये है कि यहाँ पे मैं बैंकिंग सेक्टर के स्टॉक के बारे में बात कर रहा हूं, बैंकिंग सेक्टर के स्टॉक के बारे में बात कर रहा हूं। और बैंकिंग सेक्टर के स्टॉक्स में आपको पता है 7 दिन में सारे रिजल्ट आ जाएंगे, यानी कि अपकमिंग 7 डे में मैक्सिमम जितने भी टॉप बैंक्स हैं उनके रिजल्ट आ जाएंगे। अब वो रिजल्ट देखिएगा, आपको बहुत सेलेक्टिव रहना है, यानी बहुत ही सेलेक्टिव रहना चाहिए कि जहां पर आपको कुछ अच्छे फैक्ट्स मिल रहे हो, जहां पे कुछ अच्छे इंडिकेशन मिल रहे हो कि यहाँ पे ग्रोथ और बैलेंस शीट अच्छी हो सकती है। तो HDFC bank देखिएगा एज सच अच्छी बैलेंस शीट नहीं देता था, इतने ग्रोथ और एक्स्ट्राऑर्डिनरी ग्रोथ देखिएगा इनकी बैलेंस शीट में देखने को नहीं मिलती थी पिछले 3 क्वार्टर में, बट इस बार strong balance sheet, strong growth देखने को मिली है। ये टॉप बैंक है, आपको पता है। और अगर ये टॉप बैंक जो कंसोलिडेटेड वे में वर्क करता था एज सच इतने ज़्यादा देखेगा मार्जिन या फिर ऑपरेटिंग इनकम या फिर और नेट प्रॉफिट देखने को नहीं मिलते थे, तो इन्होंने देखिएगा काफ़ी बड़ा स्पाइक किया है। स्पाइक क्यों किया है? क्योंकि अभी इस पर्टिकुलर लास्ट क्वार्टर में जो थर्ड क्वार्टर था उसमें जो क्रेडिट ग्रोथ थी बैंकों की वो सबसे पीक पे थी, तो इसलिए जो टॉप बैंक होगा वो भी अच्छा पैसा बनाएगा। लेकिन ये इतना एग्रेसिव बैंक नहीं है, HDFC इतना एग्रेसिव बैंक नहीं है, लेकिन अदर जो बैंक एग्रेसिव है, तो अगर ये बैंक इतनी अच्छी स्ट्रॉन्ग बैलेंस शीट के साथ क्रेडिट क्रिएशन कर रहा है तो जो एग्रेसिव बैंक है वो इससे ज्यादा ग्रोथ कर रहे होंगे। ये पहला फैक्टर है।
यानी कि जो ऑलरेडी पिछले दो क्वार्टर में एग्रेसिवली, अभी मैं आपको दिखाऊंगा अभी कि उन्होंने अपने नेट प्रॉफिट में बहुत ही बड़ा चेंज देखा है और किया है, तो उनके जो एक्सपेक्टेशन होंगे, उनके जो रिजल्ट होंगे वो बेटर और ज़्यादा आ सकते हैं एचडीएफसी बैंक से। तो पहला फैक्ट ये है कि यानी कि बैंकिंग स्टॉक्स में आपको बैलेंस शीट अगर अच्छी है और एग्रेसिवली देखेगा ग्रोथ कर रहा है कोई बैंक, तो वो बैंक अच्छा परफॉर्म कर सकता है अगर आपको गिरे हुए भाव पे मिल रहा है। दूसरी बात, जिस बैंक की मैं बात कर रहा हूं उसकी मार्केट कैपिटलाइजेशन भी 2,82,000 करोड़ के आसपास है। स्टॉक का पी एकदम देखिएगा फेयर वैल्यू है, स्टॉक का बुक वैल्यू भी आपको अच्छा देखने को मिलता है। पिछली बार 970 रुपए का हाई बनाया था जब इन्होंने रिजल्ट दिए थे, और दो दिन में अगर आप देखेंगे तो 19% के रिटर्न बना के दे दिए थे दो दिन में रिजल्ट के बाद। मैं ये नहीं कह रहा हूं कि इस बार भी ऐसा ही करेंगे, लेकिन इनके रिजल्ट कुछ एक्स्ट्राऑर्डिनरी आ गए थे। मैं आपको दिखा देता हूं, ये देखिए इनके रिजल्ट देखिएगा, इनके 4000 करोड़ आते थे, फिर 4500 आने लगे, फिर ये देखिए कंसिस्टेंट था, ये कंसिस्टेंट था। और अचानक से इनके देखिएगा, आपको देखिएगा ये जो ग्रोथ देखने को मिली, ये ग्रोथ देखने को मिली पैट में देखिएगा अचानक से जो जंप देखने को मिला, तो ये जंप आया था क्योंकि उस समय क्रेडिट ग्रोथ लगातार अपना लाइफ टाइम हाई बना रही थी। तो इस दिसंबर क्वार्टर में भी अच्छा हाई बना था, तो इस दिसंबर क्वार्टर के रिजल्ट आ रहे हैं, तो ये क्वार्टर बेसिस पे काफी अच्छा इंप्रूवमेंट कर सकते हैं, नहीं तो बाजार एक्सपेक्ट करेगा इनसे कि अच्छा इंप्रूवमेंट करेंगे, तो इस एक्सपेक्टेशन में ये 4-5% आराम से भागेंगे। और इन्होंने अपने लाइफ के सबसे बढ़िया क्वार्टर और अपना ईयर निकाला है, ये देखिए 18,000 करोड़ के आसपास। तो आप समझ सकते हैं स्ट्रॉन्ग करा है इन्होंने बैलेंस शीट को, काफी स्ट्रॉन्ग करा है, मजबूती लाई है। यानी कि जब इनको चांस मिला, अपॉर्चुनिटी मिली, तो इन्होंने एग्रेसिवली देखिएगा वर्क किया है। और बेस्ट पार्ट मैं ऐसे बैंक की बात आपको कर रहा हूं जिसमें एफ आई आई बिल्कुल पैसा रोक के बैठा हुआ है। आप देखिए बिल्कुल पैसा रोक के बैठा हुआ है, 46% के एफ आई आई रेयरली आपको किसी बैंक में देखने को मिलते हैं, किसी रेयरली किसी बैंक में देखने को मिलते हैं। और फिर उसके बाद डी I I ने इस बार पैसा बढ़ा दिया 32%। तो आप समझ लीजिए कि कितने, अ, अच्छी तरीके से इन्वेस्टर यहाँ पे बैठा हुआ है। तो इन्वेस्टर ऐसे तो नहीं बैठा हुआ है, मैं बात कर रहा हूँ एक्सिस बैंक की, और एक्सिस बैंक लगातार पिछले दो क्वार्टर से एग्रेसिवली अच्छे रिजल्ट दे रहा है। और ये स्टॉक देखिएगा, आपको देखिएगा 5 दिन में 3% गिर चुका है। और अगर आप देखेंगे तो यहाँ पे, अ, लास्ट 5 मंथ में भी तीन, अ, साढ़े तीन परसेंट की गिरावट है। और जब से रिजल्ट आए थे तब से देखिएगा 6 महीने में इन्होंने काफ़ी अच्छे रिटर्न बना के दिए हैं, 1000 तक का भाव इन्होंने टच करने की कोशिश की थी। तो ये पर्टिकुलर बैंक ऐसा है जो 5-6 दिन में आपको 3 4 5% के और इससे ज़्यादा एक्सपेक्टेशन नहीं करिएगा, क्योंकि आपको पता है कि आप इतने एक्सपेक्टेशन के लिए स्विंग कर सकते हो 5-6 दिन के लिए, तो रिजल्ट बेहतर आते हैं। तो ये आपको देखिएगा 933 और 942 का लेवल तोड़ते हुए देखने को मिल सकता है आगे चल के। उसके बाद कितना देखिएगा क्या होता है वो तो आगे की बात है, लेकिन ये लेवल आपको देखने को मिल सकते हैं। तो फोकस करिएगा, वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। Thank you so much.